लोग सभध चुनाओं को लेकर तैयारिया चरम पर हैं बीजेपी को हराने के लिए सभी विपक्षी पार्टिया एक जुठ होने की कोशिश कर रही हैं एक तरफ तो केजीवाल को कॉंग्रेस ने करनाटक के सीम सिधरमया के शपत क्रहट समारों में बुलाया ही नहीं दूसी तरफ केजीवाल कॉंग्रेस से उसका साथ देने की अपील कर रहे हैं कयास लगा जा रहा है कि अध्यदेश के मामले में फसे पेच पर केजीवाल को इस बात की भी परवार नहीं है कि उन्हें कॉंग्रेस ने नियोता दिया या नहीं दरसल आम अभी पार्टी को दिल्ली के अफसरों के ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर केंद्र के अध्यदेश के मुद्धे पर कॉंग्रेस का समर्थन मिला है ये समर्थन ऐसे ही नहीं मिला इसके लिए बिहार के मुख्यमंतरी रितीश कुमार ने कॉंग्रिस अध्यक्ष मलिका जुन खड़ गे और राहुल गाधी से मुलाकात कर उन्हें मनाया है मेरे रिपोर्ट्स के मतावि कॉंग्रिस नेता केसी वेनु गुपाल ने इसकी पुष्टी करते हुए कहा कि कॉंग्रिस अध्यादेश के खिलाफ आम आपनी पार्टी का समर्थन करेगी हाला कि पार्टी प्रवक्ता अनशर्मा ने कहा कि अंतिम फैसला समान विचार धारा वाले दलों से बातचीत के बाद ही लिया जाएगा बदादेगी केंज सरकार ये अध्यादेश सुप्रिम कोड के उस अध्यादेश के बाद लाई है जिसमें कहा गया था कि चुनी हुई सरकार ही दिल्ली की बॉस है उपरा जिपाल को सरकार की सलाह पर काम करना चाहिए इसके पहले नितीश कुमार भी कह चुके हैं कि वो अध् संविधान के खिलाफ बताया था नितीश ने कहा एक चुनी हुई सरकार को दी गई शक्तिया कैसे छीनी जा सकती हैं इस सम्विधान के खिलाफ है हम अरविंद के जीवाल के साथ खड़े हैं हम देश के सभी विपक्षी दिल्व को एक साथ लाने की कोशिश कर रहे है मैं केजी वाल ने कहा के सरकार इस अध्यदेश को कानून बनाने के लिए रास्था मिलाती है तो विपक्ष हमारा साथ दे विपक्ष एक साथ होगा तो 2024 लोगसफा चुनाओं में भाजपाख खत हो जाएगी इस अध्यदेश के विरोध में हम देश भर की विपक्षी पार्टियों से मिलकर सवर्थर मांगेगे बता जारेक नितीश 2024 लोगसफा चुनाओं से पहले विपक्षी दलों को एक मंच पर लाने के लिए कई दल के नेताओं से मुलाकात कर रहे हैं क्यास यह भी लगाया जा रहा है कि कॉंग्रिस आपकी तनातनी इस कवायद में मुश्किले खड़ी कर सकती हैं